हेलो गाइस स्वागत है आप लोग सभी को मेरा नीव ब्लोग में तो आज का ब्लोग हम साम से शुरू कर रहे हैं और हम अभी छट पे छट पे दिखिए हम जूला जूल रहे हैं है आज वोचू का है साम अरो चीता को सोई विती दुठाकर लेया है तो देखिए कैसे कर रहे हैं वुष्ण है तो गाइस साम का नजारा आप लोगों को दिखाते हैं मेरा चनले ईए बंचलों कि प्राउंग में कट़ी खिल रहा है आप मों को नजरा रहा आओगा और हम यहां जूला जूलने आ गाय क्यों कि घर में बैठे बैठे बोरिंग फिल हो रहा था तो सोच चलो छत पे थोरा चलते हैं और दो दिन जैंड प्लोग भी नहीं आ रहा था यूद्स आप लुग को मेरा सपोर्ट में करते हैं मैं प्यार में दिखा रहे हैं तो इसलिए बनाने के उमन में करता है और आप लोग में बने रहें और हम आपको अपना आम दिखाएंगे मेरा आप यह वह देखें हैं आप लोग लेकिन अभी definite आने कि आम कितना बड़ा हो चुका है पोप ह्रस्त जो बगन है कि इनका भी आम काफी ज़्यादा बड़ा हो चुका एट वह आपना दिखाएंगे तो आप लोग बने रहें और आपको दिखाएंगे कि तो छो टा से अम इत्वर ने परेगा और ये छोटा सा पाउधा है ये छोटा ड्राम में और पाउधा ज्यादा बरा नहीं है आपको दिखाई दे रहा होगा और इसमें देखिए, तीन अमरूत फड़ चुका है और ये भी है, इसमें नीबु का पेर है और इसमें देखिए कितना सारा नीबु भी फड़ा है, आप लोगों को नजर आरा होगा और ये आम का पौधा है यह मेरी नई है, गाइस हम आपको बता दे रहे हैं मेरे नहीं है मेरे बगल वाले के हैं जो हम नीचे में रहते हैं और उपर में कोई और ही रहते हैं यह उनीका बगान है तो हम आप लोगे दिखा दे रहे हैं और चलिए हम आपको अपना आम दिखाते हैं मेरा जो आम है गैस जो मेरा आम है देखिए सामने से दिखा रहा है कि इतना काफी जड़ा वरा हो चुका है और यह देखिर मेरा आम उपकर नजा रहा है इसमा खुरूरत लग रहा है कि हम आपको बता ने सकते हैं देखिए और यह ऍजनें हैproald यह मेरे आगन है और जूए और यह दिखित आप सितना वन रावरा है तो एले हैं है कि तो ऊधिए मिरिया जो हम चैना और आपका आप सो कि इलाड आप निदर हो झाल थैसिना चाहाट इसमान और यहादा पर सिरता आप देखिए ये साइट भी आपको दिखाते हैं कुछ-कुछ पक रहा है गाइस अब पानी गिर रहा है न अब बारिस और और बारिस होगा तो आम पक जाएगा तो आम पकने लगेगा दीरे-दीरे किनकि बड़ा हो चुका है गाइस जब पकेगा मेरा आम तो उससे में कभी जूम करके यह आम जो है मेरे बगल वाले बगल वाले जो यह है क्या बहुते बंगला है उसमें कहां यह डॉक्टर साहब का घर है इसमें डॉक्टर साहब राते हैं तो इसका आम देखिए ग्रीन ग्रीन आम है इसका कलर ग्रीन है जैसा पत्ता वैसा आम है तो इसका आम भी काफी जादा ख़रा हुआ है वी और यह गाइस मेरे छत के नजारा यहां पर देखिये मेरे टंकियूंग की है और बच्चा लोग जो है यहां पर किरकेट खेल रहा है हम आप लोगों दिखा रहे हैं मेरे जो बिल्दिंग है बिल्डिंग से पीछे बच्चा लोग किर्केट खेल रहा ग्राउंड में जो आप लेको दिखा रहें दिखी जाइस रुचीता अभी पुस्सा है पता ने क्यों अभी सोक उठी है इसको सुक सोक उठी तो उसको च्छत पे लेके आगा है बोले कि चलो तरह मून फ्रेस हो जाएगा लेकिन ये बच्चा जो है मुफुला के बेठी है क्या चाहिए पता नहीं हाथ में देखिए चौकलेट भी लए है और इसके बाबा मार्किट भी गए है और बोले है चौकले म्से की आएंगे फिर ये नुरुचीता कि मूफ मैं वहुआ है क्या वाने बंग में बॉलो तो ओला हैं मूश्चीता बोलो लो नहीं आधे कुछ नहीं पर मूलने के लिए कशा ये परिने ुष्ट ब् कि आप लोग को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो सपोर्ट नहीं किजेगा तो मन नहीं करेगा ब्लोग बनाने का और ब्लोग बनाने का मन तभी करता है जब लोग सपोर्ट करते हैं और सपोर्ट नहीं करते हैं तो मन थोड़ा सा उदास हो जाता है मन नहीं करता है कि ब्लोग बना है तो यह छोटा सब ब्लोग आप लोग को share करना चालते हैं और अगर मेरा ब्लोग आप लोग को अच्छा लगा होगा तो ब्लोग को like share comment कर दिजेगा और channel पर नए हैं तो subscribe कर दिजेगा guys आप लोग support कीजिए तो हम भी अच्छे अच्छे ब्लोक आप लोग के लिए लाएंगे शोट वीडियो भी लाते हैं तो आप लोग का सपोर्ट की जरुवत है और आगे बरहाईए और आगे बरहाईएगा तो ब्लोक भी नया नया बनाएगे तो बस आज के लिए इतना ही और चैनल करना है तो सपोर्ट कीजिए वीडियो को लाइक सेर कमेंट कर दीजिए और चैनल को जरू से जरू सस्क्राइब कर दीजिए टाटा बाइबाइ बुग नाइट मीलेंगे नेस्ट ब्लोक में